हेलो दोस्तो वेलकम टू मैं चैनल दोस्तो आप देख पार होंगे आपके सामने ये हमारा उपर लगा हुआ स्ट्रॉबेरी का पोधा है जिसमें पूरा स्ट्रॉबेरी पोहुत मात्रा में लगा हुआ है आप देख पर होंगे मैं एक साइड में सब कुछ कर लिया हूँ क्योंकि ये अलग-अलग साइड में थै ये देख पर होंगे कितने सारे स्ट्रॉबेरी लगे हुए हैं और देखे ये छट के उपर आपके साथ पूरा कुछ सारा कुछ जो सेयर किया हुआ था इसको केसे लगाना है सारा कुछ जो आपके साथ सेयर किया हुआ था ये इसका रेजल्ट है ये अभी बहुत ज़्यादा मत्रा में फल रहा है और देख पर होंगे इसका फ्लावरिंग और फ्रूटिंग का स्टेज देख पर होंगे बहुत सारे फ्रूटिंग लगा हुआ है यह देखिए क्योंकि इसको इसे ही पूरा पोधे में ही इसे लाल करके खाने से बहुत ही इसका टेस्ट बढ़ जाता है स्ट्रॉबेरी का अक्चुल टेस्ट पूरा जब यह पोधे में ही पक जाता है बहुत संदर टेस्ट लगता है देख पर होंगे इस पोधे में बहुत सारे स्ट्रॉबेरी हर्बेस्टिंग अलेडिक किया जा चुका है यह पहले पहले हुआ था सारे पोधी में पूरा फूटिंग पूरा भर भर के हुआ है स्ट्राबेरी देख पा रहा होंगे तिन्ठो ये काटो पॉट में लगा हुआ है और एक ठो काटोन में लगा हुआ है जो की पोहोती संदर रिजल दे रहा है ये तिन-चार इंच के गहराई का ही पॉट है दोस्तों आपके साथ लगाए गया अभी वीडियो सेयर किया गया है कैसे लगाए गया था छोटे-छोटे स्ट्राबेरी के प्लांट पूरा ये अभी कितना बड़ा हो गया और कितना सारा फूर्ट लदा हुआ है देख पा रहे होंगे बहुत सारे रावर के लाव उडिसा में बहुत कम मत्रा में टेंपरेचर रहता है तो ये जहां का भी थन थोड़ा अच्छा रहेगा मिनिमम टेंपरेचर लगभाग 10 डिगरी के नीचे आसपास रहेगा वहाँ पर अच्छे से ये फूर्टिंग देगा सक्सेसफुली फूर्टिंग देगा इसको ढकके रखना पढ़ रहा है क्यूंकि सारा कुछ बाढ आके इसको खा देते हैं तो पूरा खरप ऑजाता है तो ये से जाली विच्छा के रखना पढ़ रहा है नहीं तो यह इसे फ्रूट पुरा पोधे में पक जाने से बहुत ही संदर इसका टेस्ट लगता है मिठा भी आता है थोड़ा तो इसलिए इसको ढपके रखना पड़ रहा है और भी दिखाता हूं आपको यह सारे प्लास्टिक के इसे पॉर्ट में भी लगा गया है स्ट्रॉबेरी लाल पढ़ना चालो हो गया है इसमें बहुत सारे देख पर होंगे लगा हुआ है यह थोलाल पढ़ गया था जो कि एक पर होंगे खा लिया है बाड़ने यह से खा देते हैं तो इसलिए धबके रखना पढ़ रहा है यह देखे स्ट्रॉबेरी इसमें भी लगा हुआ है और इसमें सारे फ्लावर अभी आ रहे हैं तो दोस्तों आप तो देख लिए हमारे च्छत के उपर स्ट्रॉबेरी का पुरा फ्रूट केसे लगा हुआ है यह कुछ हार्वेस्टिंग के बक्त का वीडियो है देख पर होंगे यह पूरी तरीके से पग गया है और हर्वेस्टिंग के लायक पूरा रेडि हो गया था तो दोस्तों इसे पोधे से ही आप हर्वेस्टिंग जब करके खाते हैं बहुत ही अच्छा लगता है और टेस्ट भी इसका बहुत ही अच्छा आता है दोस्तों यह कि पुरा लाल लाल कलर के रेड कलर के स्ट्रॉबेरी रेयर फ्रूट जो कि बहुत ही अच्छे से होता है यहां पर यह कुछ रेडने देते हैं तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताए है थैंक्यू फ्रेंड